गुड मॉर्निंग देखो, अपन ने कल क्या स्टार्ट किया था अपना सिक्स्थ चैप्टर Natural resources का। इसमें अपन ने अलग अलग टाइप के रिसोर्स पढ़े थे इनएग्जॉस्टिबल और एग्जॉस्टिबल रिसोर्स बायोटिक कंपोनेंट्स पढ़े थे और एबायोटिक कंपोनेंट पढ़े थे। आज अपन पढ़ेंगे अपनी एयर के बारे में, ठीक है? जो अपना फ़र्स्ट एबायोटिक कंपोनेंट है वो कौन सा है? एयर एयर क्या होती है? देखो ट्रांसपेरेंट होती है। अपन इसके आरों चारों तरफ़ देख सकते हैं ना, अपने को सब कुछ दिखाई देता है एयर में से तो अपन इसको बोलते हैं ट्रांसपेरेंट है ये। ठीक है, साथ ही साथ क्या होता है, इसका कोई कलर नहीं होता एयर का तो एयर कैसी है? कलरलेस है। बहुत सारी गैसेस प्रेजेंट होती हैं तो एयर क्या है? मिक्सचर है गैसेस का। इसमें कोई स्मेल नहीं होती, स्मेल नहीं है तो बोलते हैं ओडरलेस, स्मेल नहीं है तो क्या बोलते हैं? ओडरलेस बोलते हैं। अब जो एयर है वो कहाँ प्रेजेंट होती है? अपने atmosphere के अंदर होती है, ठीक है। इस atmosphere को अलग अलग जोन्स के अंदर अलग अलग रीजन के अंदर डिवाइड किया है। जैसे अपना first floor, ground floor, second floor होता है ना एक बिल्डिंग के अंदर, ऐसे ही एयर का जो atmosphere है उसको भी अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया है, जोन्स के अंदर डिवाइड किया है, ठीक है। फर्स्ट जोन है अपने पास में ट्रोपोस्फेयर। ट्रोपोस्फेयर ये वो स्फेयर है जैसे अपनी ये धरती है, ठीक है, ये अपनी धरती है। इस धरती के ऊपर यहाँ अगर अपन पंद्रह किलोमीटर तक चले जाएं, पंद्रह सोलह किलोमीटर तक जब अपन धरती से ऊपर की साइड में जाएंगे तो अपने पास में जो भी रीजन प्रेजेंट है atmosphere का उसको अपन बोलेंगे troposphere. Lower region of atmosphere जो आठ से सोलह किलोमीटर तक रहेगा, जिसकी हाइट, इसको अपन बोलेंगे ट्रोपोस्फेयर। इसी में अपन सांस लेते हैं, ठीक। दूसरा है अपने पास स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर जब अपन इस ट्रोपोस्फेयर से थोड़ा और ऊपर जाएंगे, कितनी ऊपर चले गए अपन, 20-25 किलोमीटर तक चले गए, अपने अर्थ के सरफेस से 20-25 किलोमीटर ऊपर चले गए, तब ये जो रीजन अपने पास मिलेगा इसको अपन बोलेंगे स्ट्रेटोस्फेयर। क्या बोलेंगे? स्ट्रेटोस्फेयर, ठीक है। इस स्ट्रेटोस्फेयर में एक बहुत अलग सी गैस प्रेजेंट होती है जो नीचे वाले में नहीं है। जैसे कि अपने नीचे ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, वो इसमें प्रेजेंट है ना ट्रोपोस्फेयर में, अपन इसमें सांस ले रहे हैं, तो ये स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर प्रेजेंट नहीं है। वो जो स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर प्रेजेंट है ना दूसरी लेयर गैस की, वो इस ट्रोपोस्फेयर में प्रेजेंट नहीं है। वो कौन सी लेयर होती है अपनी? ओजोन की, ओजोन लेयर होती है, ठीक है। ये ओजोन लेयर किसमें प्रेजेंट है? स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर प्रेजेंट होती है। अब देखो स्ट्रेटोस्फेयर से ऊपर भी बहुत सारे अलग अलग जोन आएंगे, उन जोन के क्या क्या नाम है आपको सिर्फ उनके नाम याद करने हैं। मीजोस्फेयर, ठीक है, मीजोस्फेयर के बाद कौन सा आएगा? थर्मोस्फेयर, और थर्मोस्फेयर के बाद कौन सा आएगा? एक्सोस्फेयर। तो अपने पास टोटल पांच जोन हो गए अपने atmosphere के। ट्रोपोस्फेयर जिसमें अपन सांस लेते हैं, स्ट्रेटोस्फेयर जिसमें ओजोन लेयर प्रेजेंट है, तीसरा मीजोस्फेयर, फोर्थ थर्मोस्फेयर और फिफ्थ एक्सोस्फेयर, ठीक है। अब जो ओजोन लेयर है इसका काम क्या है? ये स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर जैसे अपने सन से जब सनलाइट आती है तो अलग अलग टाइप की रेज आती हैं, उसमें से एक रे होती है यूवी रेज, अल्ट्रावायलेट रेज। कौन सी रेज?
अल्ट्रा वॉयलेट रेज ये रेज है ना अपने लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होती हैं। तो ये जब अपने पास धरती पर अगर आ गई, ट्रोपोस्फेयर में आ गई तो अपने ऊपर गिरेगी, अपने ऊपर गिरेगी तो अपनी जो स्किन है ना उसका कैंसर हो सकता है, अपनी आँखों को नुकसान हो सकता है। तो उससे बचाने के लिए ओजोन लेयर प्रेजेंट होती है। ये ओजोन लेयर जैसे ये प्रेजेंट है ना गैस की लेयर, तो यहाँ से यूवी रेज आई तो इसको वापस भेज देगी, ऊपर भेज देगी, नीचे नहीं आने देगी अपने ट्रोपोस्फेयर के अंदर। तो ये ओजोन लेयर का काम है। अब देखो अपनी ऑक्सीजन जो अपनी एयर है उसकी कंपोजिशन क्या क्या है, अलग अलग टाइप की गैस प्रेजेंट है। सबसे ज़्यादा कौन सी प्रेजेंट होती है, नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है, ठीक है, कितने में, अठहत्तर परसेंट तक नाइट्रोजन होती है। फिर कौन सी होएगी, ऑक्सीजन होएगी। ऑक्सीजन कितनी होती है, इक्कीस परसेंट तक, बीस या फिर इक्कीस परसेंट तक अपनी ऑक्सीजन होती है। फिर C O two, C O two zero point zero three percent होती है। फिर आर्गन गैस का नाम है, ये कितनी होती है, zero point nine three percent होती है। और फिर अलग अलग टाइप की और सारी गैस होती हैं, वो सब मिलके कितना बना सकते हैं, zero point zero four percent. ये सारा क्या है अपने अर्थ के जो atmosphere है उसके अलग अलग जोन्स हैं। अब देखो जो अपनी कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो कैसे बनेगी, अपन सांस लेते हैं, ठीक है, सांस लेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं अपन और ऑक्सीजन को अंदर लेके जाते हैं। तो जब अपन ऑक्सीजन को अंदर लेके जाते हैं ना तो अपनी बॉडी के अंदर ग्लूकोज प्रेजेंट है, क्योंकि अपन ने खाना खाया है, जो खाना खाते हैं अपन उसमें ग्लूकोज होता है, तो ये ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ मिलेगा, ठीक है, ऑक्सीजन और ग्लूकोज मिलेंगे एक दूसरे के साथ और टूट जाएँगे कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर सी ओ टू में, ठीक है, वाटर निकलेगा थोड़ा सा और कुछ एनर्जी मिलेगी। इसीलिए अपन खाना खाते हैं, क्योंकि अपन खाना खुद से खाते हैं, ठीक है, हवा से अपन ऑक्सीजन ले लेते हैं, जब ये दोनों आपस में मिलेंगे तो एनर्जी मिल जाएगी, अपन अपने काम पर कर सकते हैं सारे के सारे। और सी ओ टू जो है वो निकली, वो सी ओ टू अपने काम की नहीं, उसको बाहर निकाल देंगे। ये जो प्रोसेस होती है इसको अपन क्या बोलते हैं, सेल का रेस्पायरेशन। क्या बोलते हैं अपन इसको, रेस्पायरेशन, सांस लेने को, ठीक। देखो अपनी लकड़ी है, लकड़ी जलेगी, जलेगी तो क्या होगी, फिर से कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी, इसको अपन बोलते हैं कंबशन। कंबशन क्या होता है, जब अपनी लकड़ी जल रही है और उसने कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस की, जलेगी कैसे, ऑक्सीजन की हेल्प से, क्योंकि ऑक्सीजन वो गैस है जो जलने में सहायक होती है, मदद करेगी जलने के अंदर, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल देगी। तीसरा, अब जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है बहुत ज़्यादा हो जाएगी अगर ऐसे इसका कोई यूज़ नहीं होगा, लेकिन अब इसका कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ होगा। ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या करेंगे, प्लांट लेंगे, ठीक है, प्लांट ने कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, प्लांट ऑक्सीजन को छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेते हैं। जैसे उन्होंने कार्बन डाइऑक्साइड ली, पानी अपन दे रहे हैं प्लांट को, तो ये वाटर हो गया, जब वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स होंगे तो उनके ऊपर सनलाइट गिरेगी और सनलाइट गिरने की वजह से क्या होगा, वो ग्लूकोज के अंदर बन जाएगा, यानी कि अपना खाना बन गया। और ये खाना फिर अपन से अपन ले लेंगे, फिर अपन कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देंगे, फिर कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट ले लेंगे, वाटर बनाएँगे और वाटर के साथ मिक्स होंगे और सनलाइट की हेल्प से ग्लूकोज बना देंगे। तो ये प्रोसेस चलता रहता है, ठीक है। अब देखो यूज़ क्या है एयर का, रेस्पिरेशन के लिए ज़रूरी हो गई, कंबशन के लिए ज़रूरी हो गई, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, फोटोसिंथेसिस के अंदर रोल प्ले करती है। ये जो प्रोसेस है ना, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मिल रहे हैं सनलाइट की प्रेजेंस में, इसको अपन बोलते हैं फोटोसिंथेसिस, ठीक है। फोटोसिंथेसिस में रोल हो जाएगा इसका। फिर हवा से क्या होते हैं, कोई कई जो छोटे सीड होते हैं, बीज होते हैं, वो गिर जाते हैं। तो फ्रूट्स होते हैं कोई छोटे छोटे, या फिर कोई पेड़ के ऊपर लटका हुआ है, थोड़ा पका हुआ से तेज हवा गिरी, पत्ते गिर जाते हैं अपने पेड़ के, तो क्या करते हैं, डिस्पर्सल में हेल्प करते हैं। और साथ ही साथ जब अपन बोलते हैं, अपन कभी ऐसे जगह चले जाए ना जहाँ पे कोई हवा नहीं है, तो वहाँ अपनी आवाज़ नहीं सुनाई देती है, ठीक। तो अपनी आवाज़ को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने में भी कौन मदद करती है, हवा, एयर की हेल्प होती है। तो ये अपने पास में था कि एयर के कौन कौन से जोन है, कौन कौन सी एयर का काम होता है, कार्बन डाइऑक्साइड कैसे बनती है, कहाँ उसका यूज़ होता है, ठीक। वीडियो को दो बार सुनना है और अच्छे से सारा लर्न करना है नोटबुक में से। कोई चीज़ नहीं समझ आई तो मेरे को मैसेज कर देना, मैं तुम्हें आंसर बता दूंगी उसका, जो भी नहीं समझ आया होगा उसका, ठीक है। Thank you.